Afternoon students. To B.Com computer applications की Business Economics अर्थात व्यावसायिक अर्थशास्त्र के क्वेश्चन सॉल्व करने की प्रोसेस में आज हम लोग यूनिट सेकंड का क्वेश्चन नंबर टू देख रहे हैं, जो अनवरत पुराने एग्जाम पेपर्स में आया हुआ है। अब हम इसको देखेंगे कि किस तरह से हम इसे सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन है, define elasticity of demand, how can you measure elasticity of demand. Elasticity, elasticity of demand अर्थात मांग की लोच। मांग के नियम यह स्पष्ट करता है कि मूल्य में वृद्धि होने पर मांग कम हो जाती है एवं मूल्य में कमी होने पर वृद्धि बढ़ जाती है, लेकिन मांग के नियम से यह स्पष्ट नहीं किया जा सकता कि मूल्य में एक निश्चित परिवर्तन से मांग में कितना परिवर्तन होगा। अर्थात इस नियम से हम मांग में होने वाले परिवर्तन की मात्रा के संबंध में कोई जानकारी नहीं प्राप्त कर सकते। इस बात को ध्यान में रखते हुए ही कुछ अर्थशास्त्रियों ने मांग की लोच प्रस्तुत की है। अतः मांग की लोच एक प्रकार का मापक है जो हमें मूल्य में परिवर्तन से मांग में होने वाले सभी परिवर्तन का ज्ञान कराता है। पहले हम लोगों ने मांग पढ़ा था, तो मांग को कुछ अर्थशास्त्रियों ने नकार दिया है कि मांग को हम इस तरह से नहीं समझ सकते हैं, तो हम उसको लोच के हिसाब से समझेंगे। उदाहरण, यदि किसी व्यक्ति का शरीर गम है, गर्म है तो उसे प्रायः कहा जा सकता है कि व्यक्ति को बुखार है, परंतु कितना बुखार है ये बताना मुश्किल है। यदि थर्मामीटर से मापे तो पता चल जाएगा कि कितना बुखार है। अतः मांग के नियम से केवल यह ज्ञात किया जा सकता है कि मूल्य और मांग में परिवर्तन हुआ है, लेकिन यह नहीं बताया जा सकता कि कितना परिवर्तन हुआ है। अतः मांग की लोच से उसकी मात्रा भी ज्ञात की जा सकती है। विभिन्न अर्थशास्त्रियों के द्वारा विभिन्न परिभाषाओं में से एक परिभाषा हम लोग यहाँ पर प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसे हम, जिसे प्रोफेसर बोल्डिंग ने बताया है। अर्थात प्रोफेसर बोल्डिंग के अनुसार किसी वस्तु के मूल्य में एक प्रतिशत परिवर्तन होने पर उस वस्तु की मांग में जो परिवर्तन होता है उसे मांग की लोच कहा जाता है। ईपी इक्वल्स टू मांग में प्रतिशत परिवर्तन बटे मूल्य में परि-, मूल्य में प्रतिशत परिवर्तन।
मांग की लोच की विभिन्न अवधारणाएँ हैं। Various concept of elasticity of demand मांग की लोच से संबंधित प्रमुख अवधारणाएँ निम्न हैं। पहला है मांग की कीमत लोच, अर्थात वस्तु की कीमत में परिवर्तन, फलस्वरूप मांग में परिवर्तन। दूसरा, मांग की आय लोच, अर्थात आय के परिवर्तन के फलस्वरूप मांग में परिवर्तन। तीसरा है मांग की आड़ी लोच, अर्थात संबंधित प्रतिस्थापन वस्तु की कीमत में परिवर्तन के फलस्वरूप मांग में परिवर्तन। तो ये तीन प्रकार की मांग की अवधारणा कॉन्सेप्ट है। पहला है मांग की कीमत लोच, दूसरा है मांग की आय लोच और तीसरा है मांग की आड़ी लोच। मांग की लोच की श्रेणियाँ या मात्राएँ, degree of price elasticity of demand. पहला है पूर्णतया लोचदार मांग, जिसको अंग्रेजी में परफेक्टली इलास्टिसिटी डिमांड कहते हैं। जब किसी वस्तु की मांग उसके मूल्य में बिना किसी परिवर्तन के ही अथवा मूल्य में बहुत कम परिवर्तन होने पर स्वयं ही घटती बढ़ती रहती है तो इसे पूर्णतया लोचदार मांग कहते हैं। व्यवहारिक जीवन में कोल्ड ड्रिंक्स तथा आइसक्रीम की मांग के संबंध में ऐसा देखने को मिलता है। जैसे मूल्य में बिना किसी परिवर्तन के ही अथवा मूल्य में बहुत कम परिवर्तन होने पर स्वयं घटती बढ़ती रहती, मतलब मांग बढ़ेगी मूल्य बढ़ेगा, मांग घटेगी मूल्य ऑटोमेटिकली घट जाता है। दूसरी होती है पूर्णतया बेलोचदार मांग। जब किसी वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने पर भी उसकी मांग में कोई परिवर्तन नहीं होता, अर्थात सभी कीमतों पर वस्तु की एक ही मात्रा की मांग की जाती है, तो वस्तु की मांग की लोच शून्य के बराबर होती है। ये पूरा पूरा कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को क्लास में बहुत विस्तृत और बृहद तरीके से पढ़ाया था विद फिगर। मैंने यहाँ पर उसको समराइज करके आपके सामने रख रहा हूँ, तो आप अपने नोट्स को भी प्रेफर कर सकते हैं और यहाँ से भी जो चीज़ें आपको अच्छी लगे वो आप यहाँ से ले सकते हैं, ताकि एक सामंजस्य बैठ सके। क्योंकि यहाँ पर वो सारी चीज़ें पॉसिबल नहीं है एक्सप्लेन करना, तो क्लास में उसको मैं ऑलरेडी अब एक्सप्लेन कर चुका हूँ, तो आप लोग वहाँ से भी इसको प्रेफर कर सकते हैं। तीसरा है लोचदार मांग। जब किसी वस्तु की मांग में परिवर्तन ठीक उसी अनुपात में होता है जिस अनुपात में उसकी कीमत में परिवर्तन हुआ है, तब ऐसी वस्तु की मांग को लोचदार मांग कहते हैं। उदाहरण के लिए यदि किसी वस्तु की कीमत में 20% की वृद्धि होती है तो उसकी मांग भी 20% कम हो जाती है, अर्थात कीमत में 10% की कमी होने पर मांग में फिर 10% की वृद्धि हो जाती है, तो इस प्रकार की मांग लोचदार मांग कहलाती है। मीन्स जैसी मांग में वृद्धि होती है तो उसकी मांग कम हो जाती है, कीमत में कमी आती है तो उसकी मांग क्या होती है, बढ़ जाती है। इसको हम लोचदार मांग कहते हैं। अब factor affecting elasticity of demand, मांग की लोच को प्रभावित करने वाले कारक या तत्व। विभिन्न वस्तुओं की मांग की लोच विभिन्न प्रकार की होती है। किसी वस्तु की मांग अधिक लोचदार होती है तो किसी वस्तु की कम। वस्तुतः किसी वस्तु की मांग को लेकर अनेक घटकों से प्रभावित होती है, जिसमें मुख्य निम्न है। पहला है वस्तु की प्रकृति। किसी वस्तु की मांग की लोच उस वस्तु की प्रकृति पर निर्भर करती है। इस दृष्टि से वस्तुओं को तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहला अनिवार्य, दूसरा आरामदायक, तीसरा विलासिता। अब अनिवार्य वस्तुओं की मांग बेलोचदार होती है, क्योंकि अनिवार्य वस्तुओं के उपयोग के बिना मानव जीवन दुष्कर हो जाता है, जैसे नमक, अनाज। मतलब पहला जो अनिवार्य, चाहे वो जिस रेट में बिके, उसको तो मनुष्य को खरीदना ही पड़ेगा, बिना उसके उसकी जीवन नहीं चल पाएगी। तो ऐसी मांग में कोई फर्क नहीं पड़ता, रेट के बढ़ने घटने का, जितना लोगों को यूज करना है उतना लोग उसको यूज करेंगे। अब ऐसी वस्तुओं की कीमत चाहे कुछ भी हो, खरीदना ही पड़ता है। आरामदायक वस्तुओं की मांग लोचदार होती है, क्योंकि ऐसी वस्तुओं की मांग में ओल्ब नाग उसी पानीपत में परिवर्तन होती है जिस अनुपात में कीमतों में परिवर्तन होता है। मीन्स विलास अब क्या है, आरामदायक। भाई जैसे उनमें मांग कमी आएगी लोग उसको खरीदेंगे, नहीं आएगी तो लोग कंसीडर करते हैं। तीसरा विलासती संबंधी वस्तुओं की मांग अधिक लोचदार होती है, क्योंकि ऐसी वस्तुएं होती है जिनके बिना भी मनुष्य अपना जीवन चला सकता है। कुछ ऐसी वस्तुएं होती है जिनके बिना मनुष्य का जीवन आसानी से चल सकता है, तो ऐसी जरूरतमंद चीजों के लिए वो परेशान नहीं होता। अगर रेट उसके मन माफिक है तो उसको यूज करेगा, अदरवाइज उसके बिना वो अपनी जिंदगी को आगे बढ़ा देगा। वस्तु के प्रयोग, यदि किसी वस्तु को विभिन्न कार्यों में प्रयोग किया जाता है तो ऐसी वस्तु की मांग लोचदार होगी, परंतु जिस वस्तु का प्रयोग केवल एक ही कार्य के लिए किया जाता है उसकी मांग कम लोचदार होती है। उदाहरण के लिए बिजली का उपयोग अनेक कार्यों में होता है, यदि इसकी वृद्धि भी हो जाए मूल्य में तो उपभोक्ता इसका प्रयोग कुछ सीमित कार्यों के लिए करेंगे, परिणाम स्वरूप इसकी मांग कम हो जाएगी। इसके विपरीत यदि इसकी दर घट जाए तो इसका प्रयोग विभिन्न कार्यों में किया जाने लगेगा, परिणाम स्वरूप इसकी मांग बढ़ जाएगी। मीन्स वही है, डिपेंड करता है कि कीमत क्या है। कीमत अगर घट रही है तो लोग उसकी मांग को बढ़ा देंगे, और अगर कीमत बढ़ रही है तो लोग उसकी मांग को क्या कर देंगे, घटा देंगे। थर्ड है उपभोक्ता की आदत। यदि किसी व्यक्ति को किसी वस्तु के उपभोग करने की आदत पड़ जाए तो उस व्यक्ति के लिए उस वस्तु की मांग को बेलोचदार हो जाएगी। भाई अब जैसे आदत, किसी को किसी चीज की आदत, उदाहरण के लिए शराब पीने वाले व्यक्ति के लिए, अब इसके मूल्य में चाहे जितनी वृद्धि हो जाए लेकिन उसकी मांग पर बहुत कम प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि उसके बिना उसका जीवन नीरस हो जाएगा और उसके बिना वो नहीं रह सकता है। तो ऐसी कुछ चीजें होती हैं जिनकी उसको हैबिट हो जाती है। अब वो हैबिट वाली चीज में रेट चाहे बढ़े और चाहे घटे, उसको जितना यूज करना है उतना वो यूज करेगा, क्योंकि उसकी मजबूरी है।
उपभोक्ता की आर्थिक स्थिति, ऐसी वस्तुओं की मांग जिनका उपभोग केवल धनी धनी वर्ग करता है, बेलोचदार होती है। इनके विपरीत ऐसी वस्तुओं की मांग जिनका उपयोग केवल निर्धन वर्ग द्वारा किया जाता है, लोचदार होती है, क्योंकि वस्तु के मूल्य में थोड़ा सा परिवर्तन भी उनके लिए महत्वपूर्ण होता है। अब जो धनी वर्ग होते हैं, आर्थिक स्थिति जिनके पैसे है, उनके लिए कोई फर्क नहीं पड़ता कीमत पर, लेकिन एक गरीब आदमी के लिए उसकी कीमतों में फर्क पड़ता है। क्यों? क्योंकि उसके लिए थोड़ा सा भी अगर पैसा बढ़ जाता है तो उसका बजट खराब हो जाएगा। तो ऐसी मांगे जो होती हैं वो आपकी आर्थिक स्थिति पर डिपेंड करती हैं। अब मांग की लोच का महत्व अथवा उपयोगिता। मांग की लोच का विचार अर्थशास्त्र में सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों ही दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। संक्षेप में मांग की लोच के महत्व को निम्न दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला, वितरण सिद्धांत में महत्व। मांग की लोच के द्वारा उत्पत्ति के साधनों को उनका पुरस्कार निर्धारित करने में सहायता मिलती है। उत्पादक उत्पत्ति के उन साधनों को अधिक पुरस्कार देता है जिनकी मांग की लोच उसके लिए बेलोचदार है, तथा उन साधनों को कम पुरस्कार देता है जिनकी लोच उसके लिए लोचदार होती है। मीन्स यहाँ पर वितरण संबंधी है। अब वो डिपेंड करता है उसकी उपयोगिता के आधार पर, वो निर्धारित करता है कि मेरे लिए कौन सा उपयोगी है, कौन सी अनुपयोगी है। जो चीज़ें उसके लिए उपयोगी है वो उन पे ज़्यादा आकृष्ट होता है, और जो उसके लिए अनुपयोगी होती है वो जरूरत के हिसाब से उन पर आकृष्ट होता है। दूसरा, सरकार के लिए महत्व। सरकार के दृष्टिकोण से मांग की लोच की अवधारणा अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। तीसरा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में महत्व। किन्हीं दो देशों के बीच व्यापार की शर्तें मांग की लोच पर निर्भर करती हैं। यदि हमारे निर्यातों की मांग बेलोच है तो वस्तुएँ विदेश में ऊंची कीमतों पर बिक सकेंगी। इसके विपरीत यदि हम आयातों की मांग के लिए हमारे लिए बेलोच है तो हमें उन वस्तुओं को ऊंची कीमत पर खरीदना पड़ेगा। मीन्स अब यहाँ पर डिपेंड करता है आयात और निर्यात पर। आयात का मतलब हम जब कोई चीज़ खरीदते हैं तो वो डिपेंड करता है उस देश की इकोनॉमी कैसे वो माल आ रहा है। और निर्यात का मतलब होता है हम जो यहाँ से भेजते हैं। अगर हमारे यहाँ चीज़ें बड़ी अच्छी हैं तो वहाँ जाके वो अच्छी कीमतों में बिकेंगी, लेकिन अगर हम ज़्यादा निर्यात नहीं कर पा रहे और हम आयात ही आयात कर रहे हैं तो हमें उनके आधार पर हम उनको मजबूर नहीं कर सकते, तो वो अपने हिसाब से उन, उनके मूल्य को निर्धारण वो करते हैं। चौथा है विनिमय दर के निर्धारण में सहायक। मांग की लोच का विचार सरकार को विनिमय दर के निर्धारण में भी सहायता पहुंचाता है। जिन देशों के लिए हमारे देशों की मुद्रा की मांग बेरोजगार होती है उन देशों की मुद्रा के साथ अपने देश की मुद्रा की विनिमय दर ऊंची रखी जाती है। इसके विपरीत जिन देशों के लिए हमारे देश की मुद्रा मतंग अधिलोचदार होती है उन देशों की मुद्रा के साथ अपने देश की मुद्रा के साथ साथ अपने दर की मुद्रा की विनिमय दर नीची रखी जाती है। मीन्स अब यहाँ पर डिपेंड जैसे पैसा और डॉलर, हम कोई चीज़ जब अमेरिका से खरीदते हैं तो हम डॉलर पे खरीदते हैं, वो हमारे लिए ज़्यादा महंगा पड़ता है। लेकिन अमेरिका जब हमसे कोई चीज़ खरीदता तो वो डॉलर में खरीदता है, क्योंकि हमारा एक, उनका एक डॉलर हमारे लगभग पचहत्तर रुपए के आसपास पड़ता है, तो हमें ज़्यादा फर्क पड़ता है, उनको कम फर्क पड़ता है। तो ये विनिमय दर होती है ये। तो हमें ऐसे देशों से आयात करना चाहिए जहां कि मूल विनिमय दर हमसे कम हो और हमें निर्यात वहाँ करना चाहिए जहाँ की विनिमय दर हमसे ऊँची हो। तो इससे क्या होगा, हमारा जो इकोनॉमी है वो इकोनॉमी का सिद्धांत यहाँ पर परफेक्ट रूप से काम करेगा। अब methods of measure elasticity of demand, मतलब ऐसी कुछ विधियाँ हैं जिनको हम मापते हैं इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को। तो सबसे पहले प्रतिशत या अनुपातिक रीत, परसेंटेज और प्रोपोर्शनल मेथड्स। इस रीत का प्रतिपादन प्रोफेसर फ्लक्स ने किया था, अतः इस रीत को फ्लक्स रीत भी कहते हैं। इस ये मेथड को प्रोफेसर फ्लक्स ने बनाया था, इसलिए इसको फ्लक्स मेथड भी कहा जाता है। इस मेथड के अनुसार मांग की लोच अर्थात E इक्वल्स टू मांग में प्रतिशत या अनुपातिक परिवर्तन बटे कीमत में प्रतिशत या अनुपातिक परिवर्तन, मतलब E इक्वल्स टू मांग में प्रतिशत, मतलब मांग कितने प्रतिशत है और उसके कीमत में क्या परिवर्तन हुआ है, अथवा E इक्वल्स टू मांग में परिवर्तन आब्लिक पूर्व मांग डिवाइडेड बाई कीमत में परिवर्तन ऑब्लिक आरंभिक कीमत। मींस अब यहाँ पर दूसरे तरह से इसको देखें तो पहले क्या मांग थी और हमारी शुरू में कीमत क्या थी, अर्थात E equals to Q one Q two divided by Q one divided by P one P two divided by P one अथवा Q one Q two upon Q one, जहाँ P1 पूर्व कीमत है, Q1 पूर्व मांग है, P2 नवीन कीमत है, Q2 नवीन मांग है। चिन्ह में दो संख्याओं के बीच के अंतर निकालने के लिए प्रयुक्त होता है तथा इसे ऋणात्मक तथा धनात्मक दोनों दशाओं में फल को धनात्मक ही माना जाता है। किंतु मांग की लोच की उपयुक्त मांग त्रुटिपूर्ण है। मांग की लोच का सही मूल्यांकन करने के लिए यह आवश्यक है कि मांग और कीमत के अनुपातिक परिवर्तन को ज्ञात करने के लिए औसत एवरेज की सहायता ली जाए। अतः फ्लक्स के संशोधित समीकरण में मांग का अनुपातिक परिवर्तन न तो आरंभिक मांग पर निकाला जाता है और न ही परिवर्तित मांग पर, बल्कि इन दोनों मात्राओं के मध्य बिंदु पर निकाला जाता है। यही विधि कीमत कीमत के अनुपातिक परिवर्तन की गणना में अपनाई जाती है। मेथ अब देखिए E इक्वल्स टू मांग में अनुपातिक परिवर्तन बटे कीमत में अनुपातिक परिवर्तन। E इक्वल्स टू मांग में परिवर्तन बटे पूर्व मात्रा प्लस नवीन मात्रा डिवाइडेड बाई टू बटे कीमत में परिवर्तन बटे पूर्व कीमत प्लस नवीन कीमत डिवाइडेड बाई टू, अर्थात Q one Q two upon Q one plus Q two divided by two बटे P one P two P one plus P two divided by two, अर्थात E equals to Q one Q two upon Q one plus Q two into P one plus P two upon P one P two.
अब एक आ, हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। यदि P1 हमारा पाँच पाँच रुपए प्रति इकाई है और Q1 हमारा एक रुपए है, P2 हमारा चार रुपए है और Q2 हमारा एक दशमलव पाँच रुपए है, तब फ्लक्स के संशोधित सूत्र के अनुसार जो सूत्र हमने लास्ट स्लाइड्स पे पढ़ा है, Q1 Q2 upon Q1 plus Q2 into P1 plus P2 upon P1 P2, तो one one five one plus one five five plus four five four, अर्थात five hundred divided by twenty five hundred into nine point one, अर्थात वन पॉइंट एट, अर्थात मांग की लोच इकाई से अधिक है। इस प्रकार यदि P one same same example, एक दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पर ले रहा है, P1 five है, Q1 forty है, P2 ten है और Q2 thirty है, तब फ्लक्स की मेथड्स के अनुसार उसी फार्मूले में हम इसको रख देते हैं, तो हम आप देखेंगे कि पॉइंट फोर थ्री अर्थात मांग की लोच इकाई से कम है। इन दोनों कंडीशंस में देखिए, एक बार वो मांग की लोच इकाई से अधिक है और एक बार मांग की लोच इकाई से कम है। इन दोनों कंडीशंस में आप ये फ्लैक्स फ्लैक्स की जो मेथड्स है यहाँ पर फेल हो जाती है। दूसरी मेथड है कुल आगम अथवा व्यय रीत, टोटल आउटले और एक्सपेंडिचर मेथड्स। यह रीत मार्शल द्वारा प्रतिपादित की गई है। मार्शल के अनुसार मांग वक्र पर वस्तु की मांग में विस्तार अथवा संकुचन उसकी कीमत के परिवर्तन के सापेक्ष होता है, परंतु यह आवश्यक नहीं है कि यह परिवर्तन कीमत के अनुपात में ही हो। एक ही मांग वक्र पर कीमत के परिवर्तन के सापेक्ष वस्तु की मांग में कितना परिवर्तन होगा, यही मांग की लोच की माप है। कीमत में परिवर्तन के सापेक्ष मांग में परिवर्तन का अर्थ है उपभोक्ता के कुल व्यय में परिवर्तन। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि मांग की लोच में उपभोक्ता के कुल व्यय परिवर्तन की माप है। कुल व्यय इक्वल्स टू कुल आगम इक्वल्स टू वस्तु की कीमत इंटू वस्तु की मांग, मतलब कुल व्यय और कुल आगम ये दोनों बराबर है किसके, वस्तु की कीमत और वस्तु की मांग पर। अर्थात कुल व्यय से अभिप्राय उस कुल राशि से होता है जो वस्तु की कीमत को वस्तु की कम की गई इकाइयों के गुणा करने से प्राप्त होती है। नेक्स्ट है ज्यामितीय रीत अथवा बिंदु रीत, जिसको ज्योमेट्रिकली मेथड्स और पॉइंट मेथड्स। इस मेथड के द्वारा हम मांग वक्र से किसी बिंदु पर मांग की लोच को ज्ञात करते हैं। डीडी डिमांड, डीडी मांग वक्र के बिंदु आर पर मांग की लोच ज्ञात करने के लिए बिंदु आर पर स्पर्श रेखा एबी खींची जाती है। एबी का ढाल और आर बिंदु पर डीडी वक्र एक ढाल समान है। हम जानते हैं कि E इक्वल्स टू मांग का अनुपातिक परिवर्तन बटे कीमत का अनुपातिक परिवर्तन, अर्थात डेल्टा क्यू अपान क्यू बटे डेल्टा पी अपान पी। ज्यामितीय रीत से सिद्ध किया जा सकता है कि ED elasticity of demand equals to निचला भाग लोअर सेक्टर अपान ऊपर का भाग अपर सेक्टर्स।
तो इस प्रकार बिंदु रीत द्वारा मांग वक्र के किसी बिंदु पर लोच ज्ञात करने के लिए उस बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा के निचले भाग अर्थात बिंदु से एक्स अक्ष तक की स्पर्श रेखा द्वारा ऊपर के भाग अर्थात बिंदु से वाई अक्ष तक की स्पर्श रेखा द्वारा से विभाजित करके बिंदु विशेष पर मांग की लोच प्राप्त की जा सकती है। आपकी स्क्रीन में फिगर दिख रहा होगा, एक्स अक्ष और वाई अक्ष, एक तरफ वाई अक्ष पर कीमत है और एक्स अक्ष में वस्तु की मात्रा है। ए बी दो बिंदु हैं। अब ए और बिंदु के बीच डी डी रेखा है, ठीक है। डी डी रेखा में आर एक ऐसा बिंदु है जहां पर equal E equals to R B upon R A, अर्थात मीन्स उसकी जो जरूरत है उस जरूरत को वहां पर वो क्या कर रहा है, पूरा कर पा रहा है। चित्र में बिंदु आर पर मांग की लोच ज्ञात करने के लिए बिंदु आर पर ए बी स्पर्श रेखा खींची गई है। आर बी लोअर सेक्टर है तथा आर ए अपर सेक्टर है। अतः बिंदु पर आर मांग की लोच इस प्रकार मांग वक्र के विभिन्न बिंदुओं पर स्पर्श रेखाएं खींचकर बिंदु रीत द्वारा मांग की लोच ज्ञात की जा सकती है। तो ये था आपका यूनिट सेकंड का दूसरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन। इसको आप लोग पढ़िएगा, इसका नोट्स आपके पास अवेलेबल है। मैंने क्लास में इसको बृहद रूप से पढ़ाया है विथ एक्सप्लेनेशन विथ फिगर, तो आप लोग वहां से भी थोड़ा बहुत प्रेफर करिएगा और यहाँ से भी लीजिएगा और इस एक बेहतर तरीके से आप इसको कोशिश करिएगा। और तो इस तरह से हमारी दो यूनिट, पहली यूनिट और दूसरी यूनिट्स के दो चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट क्लास जो भी होगी उस नेक्स्ट क्लास में हम लोग एक नया यूनिट थर्ड का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट स्टार्ट करेंगे, वो हम लोग नेक्स्ट क्लास पे देखेंगे। Thank you.